काफ़ी कुछ बताया गया था कि बहुत जल्दी आप लोगों से हर सांसर से उसके लोग सभा में ट्रेनी पार्टनर संपर्ख करेंगे आप लोग अपने अपने धंग से जो भी लोग अनिम्पुलाइड हैं उनको बेहतर धंग से स्किल्ड करके उनको एक बेहतर फ्यूचर देने की कोसिस करेंगे हमें पता था तब भी कि जरूरी नहीं कि हम सब को नौकरी दे सकते हैं लेकिन हम सब को स्कील कर सकते हैं इस बात की तो गरंटी से लग रही थी दो साल वीद चुके हैं मैं बहुत निराश हूँ मेरा ये मानना है कि कभी-कभी लोग कहते हैं नहीं नहीं अपनी सरकार की कोई गल्पी हो तो ज्यादा बोलो मत नहीं तो इससे बेचती होगी क्या होगा सवाल उठेंगे मैं थड़ा उससे उल्टा सोचता हूँ क्योंकि मैं अपने प्रधान मंतरी को फॉलो करता हूँ उनका कहना है जब तक प्रावलम रेज नहीं करेंगे हमारा समस्या दूर नहीं होगा तो इसलिए हम किसी जिसको छुपातों नहीं रहे हमने बड़े अच्छे जंग से हमारी सरकार ने स्किल डवल्प्मेंट मिनिस्टर शुरू की है और मुझे इसमें भी कोई डाउट नहीं कि हमारे जो मिनिस्टर है वो लगातार इसमें बेतर से बेतर करने की कोशिस कर रहे है वरना वो समय क्यों आता कि सारे मेमर अच्छे पार्लियमेंट को बुलाया जाता सब को एक एक बात बताई है एक सवाल जब कोई मेमर अच्छे पार्लियमेंट पूछता था तो इस पेसली हमारे ओनरेबल मिनिस्टर मेरे वो बड़े भाई की तरह भी है राजी प्रताब रूडी जी उन्होंने रोक रोक के नहीं यह सांसदने सवाल के इसका जबाब दीजिए जो लोग जिन से जुड़े थे जिनको काम लाना था वो सब उस शब्द अलग अलग टेक्निकल वर्ड है वो मुझे हो सकता है कि नहीं याद हो क्योंकि मेरी उन मीटिंग से माद अलग से किसी ने मुझे नसंबर करने गोसिस की मेरी लोग सबा में दो सार के बाद भी मैं लगातार चिंती थो बट कोई भी काम नहीं शुरू हो पाए मेरी लोग सबा दिल्ली में है दूर गाओं में क्या होता होगा I don't know बट मेरी लोग सबा यहां से चलेंगे तो 15 मिट में पहुच जाए जमना जी पार करिए तो मेरी लोग सबा जमना जी के इस पार भी जो सिविल लाइन से वो हमारी लोग सबा है और अनिंप्लाइट कुछे तो ओ हमारे लोग सबा में अगर आप सुवे 9 बज के 30 मिनट पे सास्त्री पार्क पे खड़े हो जाए तो आपको हजारों साइकिल दिखेगी मतलब यह होता है कि 4-4 लेन की दो सड़के 4 लेन मतलब एट लेन तो दूसरे लेन में भी दो लेन साइकिल आती है और दो ही लेन से सुवे जाने वालों को काम चलाना पड़ता है मतलब मेरा है जाराव समझ सकते हैं कि सब लोग वो है जो निकलते हैं उनके साइकिल में टिफिन होता है यह होता है वो सब लोग मजदूर है कहीन कहीं काम करते हैं छोटे मोटे बट मुझे पूरा विस्वास है कि जिस दिन हम उसको स्किल्ड कर देंगे तो उनकी कारिय दक्षता और भी बढ़ सकती है वो और भी बहतर भारत में सयोग कर सकते हैं But I am very sorry to say मुझे नहीं पता कि यहां पे कौन-कौन प्लादी कारी बैठे हैं यहां कौन-कौन सामाजिक लोग बैठे हैं मुझे एक्जेक्टल नहीं पता बट बहुत इपोर्टेंट लोग है हमारे पास मात्र तीन साल का समय है जब हमें पूरा जबाब देना होगा तो यह तो एक बात होई कि अभी तक मेरे छेतर में शुरू नहीं हो पाई और इवेन मैंने मैंने कंप्लेंड किया है मैंने स्किल डेवलोप्मेंट मिनिश्टर को ओएश्डी को लिखा है कि मैं चीरोवार में सवार उठाना चाहता हूं फुले रुखो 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 इस नौट एडवाजूड हम इसको देखेंगे यह बात 29 फरवरी की है बट उसके बाद भी नोबडी कॉंटेक्टेड मी मैं पता नहीं वह मेरा जो जाने नाम नहीं रहता हूं कोई किसकी बंदा है जो इसके मुझे संपर करने मुझे कहा गया उसका नाम भी है, फोन भी है मैं उनको इसमेस भी कर रहा हूं बाट टाइट परसन वो मेरे जो डियर फ्रेंड है अभी तक वो 159 North Avenue का नरास्ता देखे न तो मुझे मिलने की कोशिस किये जबकि मैं एवरी डे मैंने आफिस में हमारा जो मेमर अपड़ेमेंट का ओफिस है मैंने एक टेमिल बना रखा है कि जो लोग नौकरी के लिए जाते हैं उनसे पूछो वो क्या करना चाहते हैं हम उनको ट्रेंड करेंगे क्योंकि स्किल डेवलोप्मेंट जो आइडिया है मुझे लगता है कि देश में जिस भी सरकार देश तो सोचा मैं उसकर हिस्ता हूं तो मैं अपनी फीर थफ़पा सकता हूं कि ऐसा सोचा लेकि मुझे नहीं बता कि और भी MPS से ही दुखी है बट मुझे तो बहुत पीडा है बहुत पीडा है अब दूसरी टॉपिक पर आते हैं कि मैं शायद आसा करूँगा कि मेरे इतने साफ सब्दों में बोलने का जो प्रभाव हो सकता है दस दिन में आये इंडिया स्पीक केस और हो सकता है मेरी कोई गलती हो तो मुझे भी पताया जाए कि नहीं आपको इस आफिस में जाना था आप गय क्यों नहीं आपको ये काम करना था आप नहीं किया कि इवी में जानना चाहता हूँ मैंने अभी एक दो साल सरकार के पूरे होने पे मारे प्रधान मंत्री जी ने कहा कि हम लोग विकास परव मनाते हैं हर कॉंस्टिवेंसी में तो हर जगा मन रहा है मिनिस्टर्स हमारे आते हैं वो अपनी बाती बताते हैं दो दो घंटे का प्रोग्राम होता है मैंने अपनी कॉंस्टिवेंसी में बीस दिन का विकास परव लगाया है चार जून को शुरू किया मैंने इससे सोचता कि चुकि दिखे क्या है न मैं नया नया राजनिती में हो मैं स्टुडेंट की तरह हूँ मैं बाहर से समझता था कि बहुत दो गड़वड होते हम चलेंगे तो ठीक कर देंगे बट आइम नोट अनेबल तो डू देट मुझे लगता है मैं वो नहीं कर पाया हूँ जो मैं सोचता था इस्किल के चेतर में इस्किल के चेतर में और तो बहुत कुछ किया और मुझे अभी मुझे दो दिन पहले मैं अपने चेतर के आठ सो दिप्यांग भाई बहनों का रजिस्ट्रेशन कर आया था उनको हेरिंग एड़ देना हो उनको ट्राइसाइकिल देना हो उनको 35,000 के मोटरसाइकिल देना हो क्योंकि हवारी सरकार ने 35,000 के मोटरसाइकिल उसमें भी 25,000 रुपया एड़ कर रही है 10,000 कोई देना चाहता है तो हम 25,000 दे रहे हैं तो मुझे मिनिस्ट्री ने 8 करोण रुपय सैंसन किये तो ये सारी चीजें केवल कारिकरताओं तक ही न हो जाए कि हम एक मिनिस्टर आएं और दो जिले के जिला देक्स को बुला लो तो जिले में तो ऐसे ही अपने 10,000 कारिकरता होते हैं तो उसमें से 4,000 जूट गए तो फिर वो कहें ड्यूटी लगी थी याराज मुझे सुनना था सुन लिए हमें ने बट गली तक कैसे पहुंचे हमारी चीजें जो हमारी प्रधानमंत्री कर रहे हैं जो हमारी सरकार कर रही है उसके लिए हमने उपने एक आइडिया निकाला फिच्छों हम गली क्रिकेट करते हैं खेल के परती लोग का रुजान होता है तो मैंने इपने 40 वार्ड की 40 टीमें बनाई बहुत मुसिबत होई लोग इंट्रेस्ट नहीं ले देते इसे क्या है यह सांसत क्रिकेट क्या कराएगा मैंने कराए और करा के मैंने अच्छा महल त्यार किया फिर इस तिति यह हुई कुछ लोग नहीं आये अब कुछाष्टी में खेल रहा है उसमें अब इसमें एक दिन बाबल सुपरियो जी आए एक दिन जेहन सिनहा जी आए एक दिन डीडीए वी सी आए एक दिन वो सोशल जस्टीस मिनिस्टर आए अलग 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 वाखवारों के प्रमुकों को बुलाता हूँ और एक जगा मैंने table भी लगा है इनको बताओ मुद्रा योजना क्या होती है लोगों रोज skill training क्या होती हला कि बताओ वहाँ भी रहा हूं skill training क्या होती है बताने में मेरी कुछ दिकत नहीं है बड़ जब आज आते तो उनको कैसे दूं ट्रेंड नीं दूं ये मेरी समस्या है तो ये जो मैं जमना चैलेंज लिया तो आज से मिलिया कि जो टीम जीतेगी वो अगली राउन में तभी जाएगी जब वो जमना जी में एक दिन स्रमदान करके आएगी तो बच्चे गए बहुत अच्छा लगा फिर उनमें मैं ग्राउन में बोला कि जिनके घर में गैस कनेक्शन नहीं है वो यहीं लिखवाओ मा को अपनी मुमी को बलाओ तो इसना ते मेरी वीड भी होती थी हो रही है अब इसकी इस्टिल रनी मेरे किसी किसी शब्द का गलत अर्थ लग जाता है वो आदात होगे न कि आदा आदा कभी बोलने के लिए हो जाता है तो मैं कभी कभी गलत शब्द का प्रियोग हो जाता है हिंदी में मैं अपनी बातें ठीक करता हूँ तो अभी भी वो चल रहा है तो गली के लोग, अब जिसे माल ये परसों गटना गटी, एक लड़के को किसी ने कहा दिया, ये बहुत बड़ा खिलाड़ी है, इसको मत खिलाओ, तो उसको खिलाने के लिए उस वाड़ से 800 लोगा है, तो मेरी पुरी और्गनाइजिंग टीम घबरा गई, कि छगड़ाओने वाला ये सांसाज जी, मैं कि नहीं ये हिच्चा आता था, 800 लोगा है, पहले उनको मुद्रा योजना समझाओ, पहले उनको स्किल ट्रेनिंग समझाओ, उनको खेलना ही न, खेला दो गई, मेरा रूल है कि कोई PCCI का टूर्णामिन खेला, उसमें नहीं कहल सकता है, तो खेलाओ, तो आब इतना है, वो आप अख़बार पढ़ेंगे रोज, हिंदी अख़बार खास तोर से, इंगलिस अख़बार, आज आप नोट सपोर्टिंग में, तो मुझे अंगलिस समझ में नहीं आती है, किर्वी कोई होता है, बट हिंदी अख़बार मुझे बहुत सपोर्ट कर रहे हैं, और मैं बहुत अच्छा काम कर रहा हूँ, उसके तहत हमारे VC, DDI, उसने कहा, जितने DDA के पार्क हैं, सारे पार्क में DDA स्पोर्ट्स के सामान की वेवस्ता देगी खेलने के लिए, अब व प्या मेरी हिल्प करें, जो लोगों को सरकार ने लगाया है, वो क्यों फेल हुए हमारे तक पहुँचने में, मैं ये मान के चलता हूँ कि 542 लोग सभा में पहुँच गए होंगे, कि उन मेरे ही में नहीं पहुँचे हैं, मेरे हां उनको पहुँचा दीजिए, और इस बड नहीं पारे तक नहीं होँदिए, और दीजिए, झारे जार कि नहीं हमारे लोगा दीजिए.